hello doston, namaskar, main Sameer mallick ek baar phir aap logon ka swagat karta hun mere YouTube channel में। आज आपको दिखाएंगे कि अपने यहाँ दो पॉलिश कैप के बच्चे, जिसमें से तीन अंडे थे पॉलिश कैप के, तीन अंडे थे पॉलिश कैप के, तो उसमें दो ही निकले हैं और बाकी कड़कनाथ के बच्चे हैं। और हैचिंग के बारे में आज बात करेंगे अपन। तो आइए अपन थोड़ा सा इस पर गौर करते हैं। देखिए, ये सोलह पाँच, सोलह पाँच को अपन इक्कीस बटेर के अंडे डाले थे, सोलह पाँच को अट्ठारह कड़कनाथ के अंडे डाले थे, सोलह पाँच को ये चीनी मुर्गी के पाँच, तीन क्या बोलते हैं पॉलिश कैप के थे, सात डक के थे और चौदह जो है वो टर्की के थे। हाँ, तो ऐसे करके इसमें नौ तारीख वाले तो नौ वाले तो अभी फूट रहे हैं, है ना। तो आज नौ के बारे में आपको बताएंगे। और ये देखिए फिर पच्चीस को इधर दिखाओ बेटा, ये देखिए पच्चीस को, पच्चीस पाँच, पच्चीस पाँच को तेरह देसी मुर्गी था और ये चीनी मुर्गी। तो ऐसे करके टोटल अपने पास क्या है, एक हफ्ते में अस्सी से सौ अंडे आ ही जा रहे हैं। और, और एक दूसरा हेक्सी मशीन है अपने पास, उसमें भी काफ़ी आ रही है। तो आज अपन इसी को देखेंगे कि कैसे हैचिंग होता है, हैचिंग के बारे में। ये हमारा ऑटोमेटिक मशीन है, जिसमें से कि अभी लॉकडाउन की वजह से थोड़ा सा घर पे हैं और सामान भी थोड़ा नहीं मिल रहा है बोल करके। इधर दिखाओ बेटा, ये देखिए ये नीचे में इसका ट्रे लगा हुआ है। चलो अच्छा हुआ लाइट जल गया। और दिखाते हैं आपको कैसा है, तो साथ में बने रहिए। तो अपन उसको थोड़ा सा बंद करेंगे क्योंकि humidity लॉस हो जाती है, ज़्यादा समय से खोलना नहीं चाहिए, तो इसीलिए। अब जैसे कि देख पा रहे हैं आप, ये ये देखिए ये दो पॉलिश कैप के बच्चे हैं, है ना, ये दो पॉलिश कैप के बच्चे हैं, बाकी सब कड़कनाथ के बच्चे हैं। इसमें इसमें देखिएगा ये अभी दो या तीन अंडा बाकी है फूटने के लिए, जिसमें अगर ये इसको ऐसे करके इसको धीरे से कान में लगा करके सुनना होगा, इसको कान में लगा करके सुनना होगा, ठक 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 की आवाज़ आती है। ये जो ऐसा क्रैक हो जाने के बाद, ठीक है, ऐसा क्रैक हो जाने के बाद तो ये अपन इसको रख दिए, क्योंकि अपन देखिए छोटे फार्मर हैं तो अपन क्या है एक एक दो दो अंडा भी बहुत इम्पोर्टेंट है। ये देखिए ठीक नाइन जहाँ पर लिखा हुआ है नाइन, ये नाइन के पास में हल्का सा डॉट लग रहा है जो कि ये टूटने वाला है, ठीक है। और अंडे को अगर आप टेम्परेचर ऐसी चेक करना चाहते हैं तो अंडे को इसको लेकर के सीधे आँख में टच कीजिएगा। अगर आँख आपका बर्दाश्त कर ले, मतलब अंदर का जो बच्चा है वो बर्दाश्त कर लेगा, उससे ज़्यादा हुआ तो भी वो नहीं बर्दाश्त कर पाएगा। तो ये एक हुआ और ये निकल चुके हैं। इसी बीच में अब मैं देखता हूँ कि मेरा एक पॉलिश कैप का एक अंडा जो है वो फूटेगा कि नहीं फूटेगा। तो ये पॉलिश कैप का अंडा है, मेरे को तो नहीं लगता है कि ये फूटेगा क्योंकि कहीं से भी ये आ, अपना क्रैक नहीं किया है। एक बार इसको कैंडलिंग करके मैं चेक कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोगों को बताता हूँ। जैसा कि हमने इसका कैंडलिंग किया बट इसमें रिस्पॉन्स ये नहीं आ रहा है कि कोई मतलब हलचल नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है, जब humidity ऊपर नीचे होता है तभी ये लॉस होता है। और सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट बात है हैचिंग मशीन का कि अगर आपकी जो humidity है वो जैसे कि मान लीजिए कि इनको फूटने के लिए अपन को सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट humidity चाहिए, लेकिन अगर बच्चे अंडे के अंदर में हैं तो बच्चे अगर अंडे के अंदर में हैं तो पचपन से लेकर के पैंसठ परसेंट humidity चाहिए, जो कि फैक्ट है, एकदम रियल बात है। लेकिन अगर इसमें एक साथ अगर दोनों चीज़ किया जाए, जैसे कि अगर अपन एक inkubaitar में हैचिंग मशीन भी उसी में अपन लगा रखे हैं, जैसे कि अब ये 21 दिन के टोटल इनका साइकिल है, तो 21 दिन के साइकिल में आपको 18 से 19 दिन के अंदर अंदर अंडे को उठा करके कोई है ब्रूडर टाइप का कोई एक जगह हो जहाँ पर हैचिंग मशीन बोल सकते हैं उसको अलग से, है ना, तो आप उसको वहाँ रख सकते हैं अलग से, और रखना चाहिए। साथ में इसको छूना भी नहीं चाहिए। अगर आप इसको छुएंगे, बार-बार देखेंगे या बार-बार हिलाएंगे तो गड़बड़ हो सकता है। तो गड़बड़ ऐसा है कि देखिए ये जैसे कि इसमें दोनों अलग-अलग रहना चाहिए। अब एक साथ दोनों रहेगा, मान लीजिए कि अब मेरे को इसको फोड़ने के लिए, इसको तोड़ने के लिए सत्तर से पचहत्तर humidity चाहिए, ठीक है, तभी बच्चे पूरे निकलेंगे। और मैं क्या किया हूँ यहाँ पर, या अक्सर हम लोग क्या करते हैं कि भाई अब आप कौन सा अंडा बचाएंगे, जो अंडे बच्चे के अंदर में, जो, जो बच्चे अंडे के अंदर में हैं आप उसको बचाएंगे कि जो मतलब बाहर है आप उसको बचाएंगे। तो बस वही वही बात है। अगर आप सत्तर से पचहत्तर रखते हैं तो जो अंडा है जो फूटने वाला है वो बाहर आएगा, पूरी तरह से हंड्रेड रिज़ल्ट आएगा उसका। और अगर आप साठ पचपन से पैंसठ रखेंगे तो फिर अंदर वाले ठीक रहेंगे। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो दोनों में लॉस है, है ना। इसीलिए एक अगर हैचिंग मशीन रख रहे हैं तो दूसरी ब्रूडिंग हैचिंग मशीन जिसमें आप एक टर्नर करेंगे, 18 दिन के बाद आपको उसको स्थायी रूप से नहीं रखेंगे तो आपको यही चीज़ का सामना करना पड़ेगा जो कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ओके, तो ऐसा है। अब ये क्या है कि भाई अब मैंने देखिए कितने अंडे रखे थे 9 तारीख को, यहाँ पे दिखाओ, 9 तारीख को मैंने कितने अंडे रखे थे। ये मेरा 9 का है जो कि अभी फूटा है। 9 में देसी मुर्गी के बारे में अपन कड़कनाथ के बारे में बात कर रहे हैं 21 अंडे। तो 21 अंडे में देखिए इक्कीस ये था और तीन पॉलिश कैप था, ठीक है। तो चलिए आइए समझते हैं इसको थोड़ा सा। देखिए तीन पॉलिश कैप जिसमें से तीन यहाँ पर तो हैं अंडे, जैसे ये दो बच्चे हैं और एक, जिसमें से एक ह्यूमिडिटी की वजह से ख़त्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर अब यहाँ पर देखिए कड़कनाथ का है 21, है ना। तो 21 में आप समझिएगा ये दो तो निकलेगा 100 परसेंट, क्योंकि ये बन चुके हैं और तोड़ भी लिए हैं, लेकिन फिर भी इसको अच्छी खासी ह्यूमिडिटी चाहिए। तो ये दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, तो मान लीजिए दस। तो इसमें क्या हुआ हमारा हमारा टोटल जो है बाकी का ग्यारह बच्चे का नुकसान हो गया, ग्यारह अंडे का नुकसान हो गया सीधा सीधा, जिसमें कि पूरी पूरी जान थी। अब स्पेशली जब आपको अच्छे से ब्रूडिंग करनी है, ये क्या है जैसे छोटा सा है किसी के पास दो चार आइटम, दस आइटम, बीस आइटम इस टाइप का सौ पचास अगर निकल रहा है तब तो ठीक है, बट हमारे पास दोनों हैं। अभी क्या था कि अंडे थोड़े कम थे, कम डले थे बोल करके हम उसी में हैचिंग और उसी में ब्रूडिंग ये दोनों कर रहे थे। बट आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, अगर आप एक कर रहे हैं तो साथ में दूसरा भी आ, रखना चाहिए, जिसमें कि क्या है कि बहुत अच्छा रिज़ल्ट आए, जो कि है हमारे पास। आपको दिखा देते हैं ज़रा सा, आप बोलेंगे कि नहीं भाई ये खाली मतलब बोल रहे हैं, तो एक मिनट आपको दिखा देते हैं, हमारा ब्रूडिंग रूम दिखा देते हैं और ये भी दिखा देते हैं आपको। हम्म अच्छा, फिर इसमें दोनों चीज़ होती है। ये देखिए हम इसको यहाँ पे लगा दिए हैं, लाइट भी ठीक गोल हो गया है। और तो ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी हम पानी कम था तो अभी इसमें पानी डाले हैं। और इसको देखिए अभी 41 परसेंट humidity, 39 टेम्परेचर है। तो ये भी मशीन आपको ज़रूरी है लगानी, इसका भी ख़ास ध्यान रखें क्योंकि अंदर का टेम्परेचर वगैरह। और ये इस टाइप का है। तो ये देखिए ये हमारा ब्रूडिंग है, जैसे कि यहाँ से चूजे निकलने के बाद ये यहाँ चला जाता है। इस इसको ऐसा हम बना करके सेल भी कर दिए हैं, है ना। तो अगर किसी भाई को जैसे चाहिए तो बिल्कुल बताएं, हम बना करके आपको दे भी देंगे इसको, है ना। और बहुत अच्छा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट ना तो पेमेंट वापस, सीधी सी बात है। ये देखिए एक दो तीन, है ना, ये इसमें तीन छेदे हैं, इसमें तीन छेदे हैं। और इसका सिस्टम को ज़रा समझिएगा। ये देखिए इसमें भी सेम ब्रूडिंग है, इसमें लाइट है, पंखा है, टेम्परेचर मशीन है, ये जीरो साइज़ का है। और इसमें देखिए कितने प्रकार के हैं। ये ये एक खाना ये हो गया, ओके, और दूसरा खाना फिर ये हो गया, है ना, यहाँ से हो गया दूसरा खाना, दूर से दिखाते हैं, दूसरा खाना ये हो गया, ये दरवाज़ा, तीसरा खाना ये दरवाज़ा, नीचे खुल रहा है, आसानी से देख लीजिए। तो ये क्या है कि भाई अंडे रख दिए, ये अंडे रख दिए और चूजे निकलता रहा है, ठीक है। और वो देखिए वो कंट्रोलर वगैरह सब कुछ लगा हुआ है, फ़ैन वैन सब लगा हुआ है। अब देखिए इसको हम खोले थे तो इतना समय बिल्कुल नहीं लेता है ये। अब ये लाइट बहुत टाइम तक जलेगा और ये जो कि अच्छी बात नहीं है, उसको फिर से नए तरीके से humidity बनानी पड़ेगी, जो कि हमारे बाकी जो अंडे पड़े हुए हैं उनके लिए बहुत घातक है ये। तो उस हिसाब से दोस्तों ठीक है, अब इतने में बस करते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। हमारा साथ देने के लिए और हमारा चैनल देखने के लिए धन्यवाद। और कोई जानकारी हो, जानकारी चाहिए अगर आपको या फिर हमको कोई जानकारी देना चाहते हैं तो बिल्कुल लाइक, कमेंट और शेयर करें और बताएं हमको कि कहाँ पर क्या गलती है, और अगर कुछ सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.